Shopify को Google Tag Manager से कनेक्ट करने के काफ़ी फ़ायदे हैं। आपको अलग अलग कोड डालने से आपके Shopify स्टोर की स्पीड स्लो होती है। अगर आप टैग मैनेजर का यूज़ करते हैं तो आप Google Analytics, गूगल एड्स और बाकी सारी चीज़ें टैग मैनेजर की मदद से यूज़ भी कर सकते हैं और उससे आपके Shopify स्टोर की स्पीड पे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ेगा। दोस्तों सबसे पहले आप अपने टैग मैनेजर में लॉगिन कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ क्रिएट अकाउंट की बटन दबाना पड़ेगी। यहाँ पे आप अपनी वेबसाइट का नाम लिख सकते हैं या अपने स्टोर का नाम लिख सकते हैं, जैसे कि कंट्री डालेंगे यहाँ पे। फिर यहाँ पे वापस से आपको अपने स्टोर का या वेबसाइट का नाम डालना है। फिर जो भी प्लेटफॉर्म आपको टारगेट करना है उस पर आप सिलेक्ट करेंगे। जैसे मैं यहाँ पे केवल वेबसाइट सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद आप इसे क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन का एक्सेप्ट करेंगे और इधर यस करेंगे। इस तरीके से दोस्तों आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा और आपके सामने डायरेक्ट ही कोड स्निपेट आ जाएंगे जिन्हें आपको अपने Shopify के स्टोर में डालना है। तो सबसे पहले हम ये वाला कोड कॉपी कर लेते हैं। इसको हमें हेड सेक्शन में डालना है। अब आप अपने Shopify स्टोर में आ जाएं। यहाँ पे आके आपको अपने ऑनलाइन स्टोर की बटन दबानी है। ऑनलाइन स्टोर की बटन दबाने के बाद आपको यहाँ पे जो तीन डॉट दिख रहे हैं इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे एडिट कोड में जाएंगे। यहाँ पे थीम लिक्विड की बटन दबानी है। इसके बाद दोस्तों ये जो हेड सेक्शन है इस हेड के जस्ट नीचे आपको एंटर मार के अपना जो है कोड जो आपने कॉपी किया वो यहाँ पे पेस्ट करना है। अब इसके बाद हम ये दूसरा कोड कॉपी कर लेते हैं, बॉडी टैग, इसको हम कॉपी कर लेते हैं। वापस से यहीं आ जाएंगे। इसमें हम स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे जब अपना बॉडी सेक्शन शुरू हो रहा हो। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ बॉडी सेक्शन शुरू हो रहा है। यहाँ से हम एंटर मार के अपना बॉडी कोड यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और उसके बाद इसको यहाँ पे हम कर देंगे सेव। दोस्तों इसके अलावा checkout पेज के लिए हमको फिर से ये कोड डालना पड़ेगा अलग तरीके से, क्योंकि ये जो कोड डाला है ये सभी पेजेस को ट्रैक करेगा लेकिन checkout पेज या थैंक यू पेज को ट्रैक नहीं करेगा। तो थैंक यू पेज को ट्रैक करने के लिए आप यहाँ सेटिंग्स के बटन दबाएंगे, उसके बाद यहाँ checkout के बटन दबाएंगे, उसके बाद स्क्रॉल करके आप नीचे आएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं एडिशनल स्क्रिप्ट लिखा है। यहाँ पे हम वो दोनों कोडों को यहाँ पे भी पेस्ट कर देंगे। तो वापस से मैं यहाँ कॉपी करता हूँ पहले वाले कोड को और यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ पेस्ट, एंटर मारता हूँ। दूसरे कोड को मैं कॉपी करता हूँ और उसको भी यहाँ पे मैं कर देता हूँ पेस्ट। इसके बाद मैं इसे भी सेव कर दूंगा। दोस्तों इस तरीके से आपका जो है टैग मैनेजर आपकी वेबसाइट या Shopify स्टोर से कनेक्ट हो गया है। अब अगर आप इसे चेक करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे प्रीव्यू की बटन दबा सकते हैं। दोस्तों प्रीव्यू की बटन दबाने के बाद आपका गूगल टैग असिस्टेंट खुलता है। यहाँ पे आपको अपने स्टोर का यूआरएल डालना है। उसके बाद हम यहाँ पे कनेक्ट की बटन दबाएंगे। कनेक्ट दबाने के बाद आपका जो है स्टोर खुल जाएगा। स्टोर खुलने के बाद आप ये देख सकते हैं यहाँ पे बता रहा है टैग असिस्टेंट कनेक्टेड, और आप यहाँ वापस टैग असिस्टेंट में भी आके देख सकते हैं यहाँ पे आपकी वेबसाइट का यूआरएल लिखा हुआ आ रहा है। अब आप जैसे अगर किसी और पेज पे जाते हैं, फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे प्रोडक्ट पेज पे आ गए। अब आप वापस टैग यहाँ पे भी देख सकते हैं नीचे कि टैग असिस्टेंट कनेक्टेड बता रहा है, और आप टैग असिस्टेंट के पेज पे जाएंगे तो यहाँ पे भी आपका प्रोडक्ट पेज का यूआरएल आपको दिख दिख रहा होगा। इसी तरीके से अगर आप ऐड टू कार्ट के बटन दबाते हैं, ऐड टू कार्ट की बटन दबा के आप व्यू माई कार्ट में जाते हैं, यहाँ पे भी देख सकते हैं टैग असिस्टेंट कनेक्टेड बता रहा है, और आप यहाँ टैग असिस्टेंट के पेज पे आएंगे तो यहाँ पे भी योर शॉपिंग कार्ट का यूआरएल आपको दिखा रहा है। इसका मतलब जो है आपका Google tag manager properly connect हो गया आपके स्टोर से। दोस्तों ई कॉमर्स एडवर्टाइजिंग से रिलेटेड अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है।